Hello everyone, my name is Supriya and welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे हमारे एंजल्स हमें क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, वो हमें क्या बताना चाहते हैं। हमारे एंजल्स हमेशा हमारे साथ नंबर्स के ज़रिए, मैसेजेस के ज़रिए, साइंस के ज़रिए बात करना चाहते हैं, बट हम हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इतने बिजी रहते हैं कि उनके साइंस पहचान नहीं पाते या उनकी तरफ ध्यान नहीं दे पाते। इसलिए हम आज tarot card reading की हेल्प से डायरेक्टली एंजल्स से साइन मांगेंगे, गाइडेंस मांगे कि ऐसा हम हमारी लाइफ में क्या करें कि हमारी लाइफ अच्छी हो जाए, इम्प्रूव हो जाए। अगर आप इस चैनल पे न्यू हो तो मैं आप सब लोगों को बता दूं, इस चैनल के ऊपर मैं law of attraction, law of assumption, spirituality and tarot card reading regarding videos लाती रहती हूँ। अगर आप इस टॉपिक में इंटरेस्टेड है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मैं इस चैनल के ऊपर ढेर सारा कॉन्टेंट डेली बेसिस पे पोस्ट करती हूँ जो काफ़ी सारे लोगों को पसंद आता है। I am so grateful for all my audience, viewers and subscribers जो भी मेरे वीडियोज़ को देखते हैं। आप सब लोगों को देरी ना हो इसलिए मैंने पहले ही तीन कार्ड्स को शफल करके रखा है। बिना किसी देरी के जानते हैं कि एंजल्स हमसे क्या कहना चाहते हैं और बढ़ते हैं हमारे पहले कार्ड की तरफ। The situation will improve. क्या आप स-, मतलब जो कोई भी पर्सन इस वीडियो को अभी देख रहा है, क्या आप किसी ऐसे सिचुएशन में अटके पड़े हो जहाँ पे आपको घुटन महसूस हो रही है, आप स्टक महसूस करते हो, यू आर फीलिंग लाइक मतलब मैं ये सिचुएशन छोड़ के भाग जाऊँ, या फिर ऐसे सिचुएशन मैंने एक्सपेक्ट नहीं करी थी। अगर ऐसा है तो ये सिचुएशन जल्द ही इम्प्रूव होने वाली है। बस आपको उस सिचुएशन में बने रहना है, आपको खुद को दिलासा देते रहना है कि ये सिचुएशन इम्प्रूव होगी ही होगी, because I am divine child of this divine universe. Angels का गाइडेंस हमेशा मेरे साथ है, मेरे एंजल्स, मेरे गार्डियन एंजल्स हमेशा मेरे आसपास रहते हैं। ठीक है, तो बस खुद के ऊपर बिलीव रखिए, ट्रस्ट रखिए कि ये सिचुएशन अभी इम्प्रूव होगी और मेरी इतनी मेहनत, अ, वेस्ट नहीं जाने वाली, मुझे इसका रिजल्ट, इसका परिणाम मिलने ही वाला है अच्छे ढंग में। ठीक है दोस्तों, अ, बहुत सारे लोग हताश हो जाते हैं, निराश हो जाते हैं जब उनको उनका मनचाहा रिजल्ट नहीं मिलता और काम को आधा अधूरा छोड़ देते हैं, क्योंकि उनको ऐसे लगता है उन्होंने उस, अ, काम के ऊपर काफ़ी सारा टाइम वेस्ट कर दिया है। ऐसे नहीं रहता दोस्तों, हर एक चीज़ डिवाइन टाइम, अ, के साथ अलाइंड रहती है और वो डिवाइन टाइम पे अपने आप आपके सामने आ जाती है, मैनिफेस्ट हो जाती है। हमको बस पेशेंस रखने रहते हैं। बहुत बार ऐसे होता है कि लोग इस बात को समझते नहीं और कामों को आधा अधूरा छोड़ देते हैं, जो कि काफ़ी गलत बात है मेरे हिसाब से। ठीक है, please remember the situation will improve in upcoming days. हम देखते हैं हमारा सेकेंड कार्ड और देखते हैं क्या लिखा है। एज I said, wait. जिस किसी करंट सिचुएशन में आप अभी फंसे हुए हो, प्लीज़ वेट, आपका अच्छा समय आने वाला है। आपको कोई भी मतलब किसी भी बात की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। यू आर अ वॉरियर. आप मतलब, अ, किसी भी, अ, चीज़ के साथ फाइट कर सकते हो, आपको कोई भी रोक नहीं सकता।
बस आप खुद को रोक रहे हो, बाहर का कोई पर्सन आपको रोक नहीं रहा। ये आपका मन है जो आपको बार बार सता रहा है, बता रहा है कि ये काम हो नहीं रख सकता या हो नहीं रहा तो मूव ऑन कर लेते हैं। Please don't do that, wait for your result. जब तक आपका रिजल्ट नहीं आता, बहुत बा-, बार लोग ऐसे सोचते हैं एटलीस्ट मैंने ट्राई तो किया, और ऐसे बोल के चीज़ों को आधे अधूरे में छोड़ देते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है दोस्तों हमें। You need to complete that task. आपको वो काम पूरी तरीके से फिनिश करना है, वेट करना है ताकि एंड रिजल्ट आपके पास आ जाए। बस, अ, उस रिजल्ट का आउटपुट जो है ना उसे रिसीव करने के लिए रेडी हो जाए। यूनिवर्स और एंजल्स हमेशा आपको देखते रहते हैं, वो आपके एफर्ट देखते रहते हैं, उनको समझता है कि आप कितनी मेहनत कर रहे हो किसी चीज़ को पाने के लिए। तो थोड़ा सा सब्र रखिए, आपकी सिचुएशन जल्द ही जल्द इम्प्रूव होगी। अभी हमारा थर्ड कार्ड देखते हैं क्या गाइडेंस है। You are ready. See, you are a warrior, so you are always ready to receive everything. You are divine child of this universe. You are ready to receive abundance, prosperity, health, wealth, success, everything. हर एक चीज़ इस दुनिया में बस आप ही के लिए बनाई गई है। बस आपको पेशेंस रखना है। You need to wait until and unless your situation will get improve. आपने अगर थोड़ा सा वेट कर लिया कि आपकी सिचुएशन इम्प्रूव हो रही है, रेडी हो जाइए, आपके पास एबंडेंस आने ही आने वाला है। ये 101% श्योर बात है। बस आपको इसे मान लेना है, मैं थोड़ा सा वेट करूँगा, मेरी सिचुएशन इम्प्रूव होगी एंड मुझे, अ, मेरी मनचाही सक्सेस मिल जाएगी। तो ये थी रीडिंग दोस्तों आज के वीडियो में। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, this reading resonates with me, I am very happy. मैं हर किसी की कमेंट पढ़ती हूँ और उनको रिप्लाई करती हूँ दोस्तों। तो च-, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay blessed, be happy and keep manifesting. Bye guys.